वनडे कप्तानी और रोहित के साथ कलह पर चल रही तमाम अटकलों को virat kohli ने बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान साफ कर दिया। भारतीय टेस्ट टीम के कप्तान ने कहा कि वे दक्षिण अफ्रीका दौरे पर वनडे सीरीज के लिए उपलब्ध रहेंगे। उन्होंने वनडे सीरीज से कप्तानी वापस लिए जाने पर भी जवाब दिया। कोहली ने कहा कि वे टेस्ट और वनडे की कप्तानी जारी रखना चाहते थे, लेकिन टेस्ट टीम के सिलेक्शन के दौरान मुख्य चयनकर्ता ने उन्हें बताया कि वनडे की कप्तानी वापस ली जा रही है। खबर में आगे बढ़ूं इससे पहले अगर आपने चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें। नमस्कार, मैं हूं जयश्री नागदा और आप देख रहे हैं CBC news wire. Kohli ने कहा कि वनडे की कप्तानी वापस लिए जाने से उन्हें कोई परेशानी नहीं है। कोहली ने रोहित के साथ अपनी अनबन की खबरों को भी नकार दिया। उन्होंने कहा कि मेरे और rohit sharma के बीच कोई समस्या नहीं है। विराट ने सारी स्थिति क्लियर कर दी। पहली वनडे कप्तानी से हटाए जाने पर उन्होंने कहा कि इसके जाने के बाद मेरी बल्लेबाजी पर बहुत ज्यादा असर नहीं देखने को मिलेगा। जब भी मैं इंडिया के लिए खेलता हूं तो मैं अपना सब कुछ देता हूं। जिस तरह से मैं भारत के लिए वनडे में अपना योगदान देता था उसी तरह से देता रहूंगा। दूसरा, rohit sharma से अनबन और उनकी चोट पर भी उन्होंने साफ किया कि रोहित और मेरे बीच कोई समस्या नहीं है। मैं पिछले 2.5 साल से इस पर सफाई दे रहा हूं। अब मैं बार बार यह बात कहते हुए थक चुका हूं। जहां तक उनको टेस्ट सीरीज के दौरान न मौजूद रहने की बात है तो हम उनकी क्षमताओं को काफी मिस करेंगे। तीसरा, अपने वनडे सीरीज खेलने पर भी उन्होंने कहा कि मैं वनडे सीरीज के लिए उपलब्ध हूं और पहले भी उपलब्ध था। मैं वनडे के लिए भी उपलब्ध हूं और हमेशा ही खेलना चाहता हूं। मैंने बोर्ड से कभी भी ब्रेक की बात नहीं कही। चौथा, T20 की कप्तानी पर उन्होंने बोला कि मैंने बीसीसीआई को बताया कि मैं T20 की कप्तानी छोड़ना चाहता हूं। जब मैंने ऐसा किया तो बोर्ड ने मेरी इस बात को बहुत अच्छे ढंग से स्वीकार किया। उनके भीतर कोई झिझक नहीं थी। बोर्ड ने मुझसे बोला कि यह एक अच्छा कदम है। मैंने बोर्ड से उसी वक्त कहा था कि मैं वनडे और टेस्ट में टीम का नेतृत्व करना चाहता हूं। मेरी तरफ से यह संदेश स्पष्ट था, लेकिन मैंने अधिकारियों से यह भी कह दिया था कि अगर उन्हें ऐसा नहीं लगता है तो भी कोई परेशानी नहीं है। रोहित और विराट के बीच कलह की खबरों के बीच बीसीसीआई के अधिकारियों के बयान आए। इन बयानों के चलते virat kohli के वनडे सीरीज में खेलने को लेकर कंफ्यूजन पैदा हो गया। बीसीसीआई के एक सूत्र ने पहले कहा कि वनडे सीरीज में virat kohli ब्रेक पर रहेंगे। एक अन्य सूत्र ने कहा कि virat kohli वनडे सीरीज में खेलेंगे क्योंकि उन्होंने अभी ब्रेक के लिए ऑफिशियल एप्लीकेशन नहीं दी है और जब तक ऐसा नहीं होता है तब तक वे सीरीज में खेल रहे हैं। हाँ, चोट लग जाए तो बात अलग है। उधर बोर्ड के कोषाध्यक्ष अरुण धूमल ने कहा कि जब virat kohli को वनडे की कप्तानी से हटाने का फैसला भी नहीं लिया गया था तभी उन्होंने यह इच्छा जाहिर कर दी थी कि वे वनडे सीरीज में खेलना नहीं चाहते हैं। rohit sharma कप्तान बनने के बाद बीसीसीआई टीवी को अपना पहला इंटरव्यू कुछ दिन पहले दिया था। इस इंटरव्यू में उन्होंने virat kohli की जमकर तारीफ भी की थी। रोहित ने कहा था कि कोहली ने 5 साल तक भारतीय टीम को फ्रंट से लीड किया है। कोहली ने सभी मैचों में अपना बेस्ट देना चाहा। उनकी कप्तानी में टीम ने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। मेरे लिए कोहली की कप्तानी में खेलने का अनुभव शानदार रहा है। हम दोनों ने काफी क्रिकेट साथ में खेली है और हर मौके को एंजॉय किया है। हम आगे भी वैसा ही करेंगे। हमें एक टीम के तौर पर और बेहतर होना है और हमारा फोकस उसी पर है।